जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी साथियों का GEN Z LEARNING GURU JI platform में। तो आज की क्लास जो है बहुत इंपॉर्टेंट आप लोग की होने वाली है। इसमें जो भी प्रश्न आपको आज की क्लास में मिलेंगे वह जो क्लास में मिलेंगे प्रश्न एनसीईआरटी या प्लस में एससीईआरटी के प्रश्न होंगे। तो इस लेक्चर को आप लोग जरूर देखने का प्रयास कीजिएगा, पूरा देखिएगा और जितना हो सके आप लोग इसे शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो आइए देखते हैं एक हजार इक्यानवे प्रश्न को। यहाँ पे जो एक हजार इक्यानवे प्रश्न है कि भारतीय जनता पार्टी को किस पार्टी का पुनर्जन्म कहा जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो किस भारतीय पार्टी को कहा जाता है? तो भारतीय जनसंघ को कहा जाता है। यहाँ पे जो राइट आंसर जो बी हो रहा है दोस्तों, ये बिल्कुल सही हो रहा है कि भारतीय जन, जनता पार्टी को किस पार्टी का पुनर्जन्म कहा जाता है, तो भारतीय जनसंघ पार्टी को जो है इसको पुनर्जन्म के नाम से जाना जाता है। क्लियर है। अगला प्रश्न देखिए एक हजार बानवे। यहाँ पे जो एक हजार बानवे प्रश्न है दोस्तों कि दलित पैंथर्स नामक संगठन की स्थापना किस राज्य में हुई थी। बहुत सुंदर सा प्रश्न है। तो दलित पैंथर्स नामक संगठन की स्थापना किस राज्य में हुई थी? तो राइट आंसर यहाँ पे जो सी होगा महाराष्ट्र, ये बिल्कुल सही हो रहा है। कहाँ पे इस राज्य की स्थापना हुई थी? तो महाराष्ट्र में हुआ था। ठीक है। अगला प्रश्न देखिए एक हजार तिरानवे। एक हजार तिरानवे प्रश्न है दोस्तों कि कौन सा संवैधानिक संशोधन नगरीय स्थानीय स्वशासन से संबंधित है। बहुत सुंदर सा प्रश्न है। तो चौहत्तरवां संविधान संशोधन ये जो है नगरीय स्थानीय स्वशासन से संबंधित है। तो यहाँ पे जो राइट आंसर जो बी हो रहा है दोस्तों ये बिल्कुल सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए एक हजार चौरानवे। एक हजार चौरानवे प्रश्न है कि बलवंत राय मेहता समिति ने अपने प्रतिवेदन में कितने स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की सिफारिश की थी। बहुत सुंदर सा ये प्रश्न है। तो कितने किए थे? तो त्रिस्तरीय जो है राज व्यवस्था की जो है सिफारिश किया गया था। तो राइट आंसर यहाँ पे जो सी हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट सारे ये प्रश्न होंगे आपके लिए, तो इस लेक्चर को जरूर देखिएगा और पूरा देखिएगा। अगला प्रश्न देखिए दोस्तों एक हजार पंचानवे। एक हजार पंचानवे प्रश्न है कि भारत में प्रथम नगर निगम की स्थापना कहां पे की गई थी। भारत में प्रथम नगर निगम की स्थापना मद्रास में हुआ था। राइट आंसर यहाँ पे जो सी हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए एक हजार छियानवे। एक हजार छियानवे प्रश्न है कि सर्वप्रथम किस राज्य में महिलाओं को पंचायतों में पचास प्रतिशत आरक्षण दिया गया है। बहुत सुंदर सा ये भी प्रश्न है। तो गुजरात राज्य में वह कौन सा राज्य हो जाएगा जहां पे महिलाओं को पचास प्रतिशत आरक्षण जो है दिया गया है, तो वह राज्य हो जाएगा गुजरात। राइट आंसर यहाँ पे जो बी हो रहा है बिल्कुल सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए एक हजार संतानवे।
एक हजार संतानवे प्रश्न है कि दल बदल कानून निम्न में से किस पर लागू होता है? दल बदल कानून निम्न में से किस पर लागू होता है? तो संसदों और विधायकों पर। राइट आंसर यहाँ पे जो बी ए हो रहा है दोस्तों, ये बिल्कुल सही हो रहा है, सांसदों और विधायकों पर दल बदल कानून लागू होता है। क्लियर। अगला प्रश्न देखिए एक हजार अंठानवे। हम लोग जल्द से जल्द प्रश्नों को करेंगे, जितना हो सके पीवाई की प्रश्न करेंगे, जिससे आप लोग को बहुत सारा बेनिफिट होगा, क्योंकि एग्जाम बहुत नजदीक आ रहा है दोस्तों, तो इसी के ध्यान में रखते हुए हम लोग जितना हो सके प्रैक्टिस क्वेश्चन करें। एक हजार अंठानवे प्रश्न है कि क्षेत्रवाद की भावना का एक कुपरिणाम निम्नलिखित में से कौन सा है? तो यहाँ पे जो हो जाएगा डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, अलगाव, अलगाववाद। यहाँ पे जो डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो रहा है, अलगाववाद जो है ये भावना, भावनाश का एक कुपरिणाम माना जाता है। एक हजार निन्यानवे प्रश्न देखिए दोस्तों, एक हजार निन्यानवे प्रश्न है कि अर्थशास्त्र पुस्तक किसने लिखी है? अर्थशास्त्र पुस्तक किसने लिखी है? तो बात करें चाणक्य के द्वारा लिखा गया है। यहाँ पे जो बी ऑप्शन हो रहा है बिल्कुल सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए एक हजार एक सौ, एक हजार एक सौ प्रश्न है कि इनमें से किस देश की संघीय व्यवस्था अन्य से अलग है? बहुत सुंदर सा प्रश्न है, संयुक्त राज्य अमेरिका का हो जाएगा। संघीय व्यवस्था जो है संयुक्त राज्य अमेरिका का सबसे अलग है। अगला प्रश्न देखिए एक हजार एक प्रश्न को, एक हजार एक प्रश्न है कि भारत की संघीय व्यवस्था निम्न में से किससे प्रभावित है? भारत की संघीय व्यवस्था निम्न में से किससे प्रभावित है? तो उस राज्य के, उस देश का नाम है कनाडा। कना इससे जो है भारत की जो संघीय व्यवस्था है इस देश से, कनाडा से क्या है, प्रभावित है। इसके बाद देखते हैं एक हजार दो प्रश्न को। एक हजार दो प्रश्न है दोस्तों कि भारतीय संवैधानिक की किस अनुसूची में राष्ट्रीय भाषाओं की सूची है? तो वह सूची है आठवीं अनुसूची। राइट आंसर यहाँ पे जो डी हो रहा है दोस्तों, ये बिल्कुल सही हो रहा है कि भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची है, तो आठवीं अनुसूची में राष्ट्रीय भाषा, भाषाओं की सूची है। ठीक है, अगला प्रश्न है देखिए एक हजार तीन नंबर प्रश्न को। एक हजार एक सौ तीन प्रश्न है कि राज्य विधानसभा के चुनावों को कराने की जिम्मेदारी किसके पास होती है? तो बात करें यहाँ पे ए विकल्प सही होगा, भारतीय चुनाव आयोग के पास जो है इसकी जिम्मेदारी होती है, तो ए विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए एक हजार एक सौ चार प्रश्न है कि शिक्षा को संविधान की किस सूची में रखा गया है? तो शिक्षा को जो है समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है शिक्षा, तो यहाँ पे जो सी विकल्प हो रहा है दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए एक हजार पांच नंबर प्रश्न को, एक हजार पांच प्रश्न है कि जर्मनी का एकीकरण कब हुआ था? जर्मनी का एकीकरण कब हुआ था? तो अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी में जर्मनी का एकीकरण हुआ था। बी ऑप्शन जो है यहाँ पे जो है सही हो रहा है। इसके बाद देखिए अगले प्रश्न पे आते हैं एक हजार छह प्रश्न को। एक हजार एक सौ छह प्रश्न है दोस्तों, हुआ हुआ आंदोलन किसने शुरू किया था? हुआ हुआ आंदोलन किसने शुरू किया था? तो ए विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है, हुन्नू फू सो के द्वारा जो है हुआ हुआ आंदोलन को शुरू किया गया था। ए ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए एक हजार एक सौ सात नंबर प्रश्न को।
एक हजार एक सौ सात प्रश्न है कि जनरल लोल नोल, जनरल लोल नोल किस देश के प्रधानमंत्री थे? सुंदर सा प्रश्न है। तो ये जो थे कंबोडिया के प्रधानमंत्री थे। राइट आंसर यहाँ पे जो सी हो रहा है दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है। याद कीजिएगा, इनका नाम जरूर याद कीजिएगा, जनरल लोल नोल। इन ये जो थे किस देश के प्रधानमंत्री थे? तो कंबोडिया के प्रधानमंत्री थे। ओके, इसके बाद देखिए 1008 नंबर प्रश्न को, 1108 प्रश्न है दोस्तों कि मार्च 1946 में फ्रांस और वियतनाम के बीच होने वाला समझौता किस नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पे हम लोग को देखना पड़ेगा कि किस नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे बात करें ए विकल्प सही होगा, जिनेवा समझौता के नाम से जाना जाता है। कौन से समझौता के नाम से जाना जाता है? तो जिनेवा समझौता के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे जो ए विकल्प हो रहा है दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है। ओके, अगला प्रश्न देखिए 1109 नंबर प्रश्न को, 1109 प्रश्न है कि गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना कहाँ पे की थी? गांधी जी ने साबरमती आश्रम की स्थापना अहमदाबाद शहर में किए थे। ये बी विकल्प जो है यहाँ पे सही हो रहा है। कहाँ पे किए थे दोस्तों? तो अहमदाबाद शहर में किए थे साबरमती आश्रम की स्थापना। 1110 प्रश्न देखिए, 1110 प्रश्न है कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में स्वशासन की जगह स्वराज का लक्ष्य प्रस्तावित किया गया था? बहुत सुंदर सा प्रश्न है ये। तो कलकत्ता अधिवेशन में, कलकत्ता अधिवेशन में जो है स्वशासन की जगह जगह स्वराज का लक्ष्य प्रस्तावित किया गया था। बी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो रहा है। इसके बाद देखते हैं 1011 प्रश्न को। 1111 प्रश्न है दोस्तों कि दांडी यात्रा से किस आंदोलन की शुरुआत हुई थी? दांडी यात्रा से जो है सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत हुई थी। ए विकल्प जो है वहां यहाँ पे सही हो रहा है। इसके बाद देखिए 1112 प्रश्न को। 1112 प्रश्न है कि गांधी जी ने किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे? तो गांधी जी जो थे द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे। यहाँ पे जो बी ऑप्शन हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। इसके बाद देखिए 1113 प्रश्न को देखते हैं। 1113 प्रश्न है कि फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना सुभाष चंद्र बोस के द्वारा किया गया था। यहाँ पे जो डी ऑप्शन हो रहा है दोस्तों बिल्कुल सही हो रहा है। इसके बाद देखिए 1114 प्रश्न, 1114 प्रश्न है कि बंगाल विभाजन कब और किसने किया था? बंगाल विभाजन कब और किसने किया था? तो बंगाल विभाजन जो हुआ था 1905 में हुआ था, लॉर्ड कर्जन के द्वारा किया गया था। ए विकल्प जो है यहाँ पे सही हो रहा है। किसके द्वारा किया गया था? लॉर्ड कर्जन के द्वारा 1905 ईस्वी में बंगाल विभाजन किया गया था। क्लियर। इसके बाद देखिए 1115 प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा मित्र जो है राष्ट्र नहीं है? तो बी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, जर्मनी जो है यह जो है मित्र राष्ट्र नहीं है। इसके बाद देखते हैं अगले प्रश्न को, 1116 प्रश्न। 1116 प्रश्न है कि स्वराज पार्टी का प्रथम सम्मेलन कहाँ पे हुआ था? स्वराज पार्टी का प्रथम सम्मेलन इलाहाबाद शहर में हुआ था। राइट आंसर यहाँ पे जो दोस्तों ए हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है।
अगला प्रश्न है देखिए एक हजार एक सौ सत्रह, एक हजार एक सौ सत्रह प्रश्न है कि इनमें से किसने पावर लूम का आविष्कार किया था? इनमें से किसने जो है पावर लूम का आविष्कार किए थे? तो यहाँ पे सी विकल्प सही होगा, एडमंड कॉटरराइट। एडमंड कॉटरराइट ने पावर लूम का आविष्कार किए थे, तो सी ऑप्शन यहाँ पे दोस्तों सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए एक हजार एक सौ अठारह प्रश्न को, एक हजार एक सौ अठारह प्रश्न है कि न्यू डील नामक नवीन आर्थिक नीति कहाँ लागू हुई थी? न्यू डील नामक नवीन आर्थिक नीति कहाँ पे लागू हुई थी, मतलब किस देश में लागू हुई थी? तो अमेरिका में लागू हुआ था। बी विकल्प जो है यहाँ पे दोस्तों सही हो रहा है। इसके बाद देखिए एक हजार एक सौ उन्नीस प्रश्न है कि उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ के विघटन के उपरांत कौन सा जो देश था महाशक्ति के रूप में उभरा था? तो उस देश का नाम है संयुक्त राज्य अमेरिका। ये जो है महाशक्ति के रूप में उभरा था। डी विकल्प जो है यहाँ पे सही हो रहा है। एक हजार एक सौ बीस प्रश्न देखिए, एक हजार एक सौ बीस प्रश्न है कि इनमें से कौन सा देश दक्षेस का सदस्य नहीं है? दक्षेस का सदस्य नहीं है, तो इंडोनेशिया जो हो जाएगा ये दक्षेस का सदस्य नहीं हो जाएगा। बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। एक हजार एक सौ इक्कीस प्रश्न देखिए, एक हजार एक सौ इक्कीस प्रश्न है कि रूसो किस देश का रहने वाला था? तो रूसो फ्रांस देश का रहने वाला था। ए विकल्प जो है यहाँ पे सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं, एक हजार बाईस प्रश्न है कि एक हजार एक सौ बाईस प्रश्न है दोस्तों कि अल हिलाल का संपादन किसने किया था? अल हिलाल का संपादन मौलाना अब्दुल कलाम आजाद के द्वारा किया गया था। ए विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। किसके द्वारा किया गया था अल हिलाल का संपादन? तो मौलाना अब्दुल कलाम के द्वारा किया गया था। एक हजार एक सौ तेईस प्रश्न देखिए, एक हजार एक सौ तेईस प्रश्न है कि गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई की थी? तो गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम जो है बाइबिल पुस्तक की छपाई की थी। राइट आंसर यहाँ पे जो दोस्तों सी हो रहा है ये बिल्कुल सही हो रहा है। एक हजार एक सौ चौबीस प्रश्न देखिए, एक हजार एक सौ चौबीस प्रश्न है कि महात्मा गांधी ने इनमें से किसका संपादन किए हैं? महात्मा गांधी ने इनमें से किसका संपादन किए, किए हैं? तो यंग इंडिया का संपादन किए हैं। बी विकल्प जो है यहाँ पे सही हो रहा है। इसके बाद देखते हैं एक हजार एक सौ पच्चीस नंबर प्रश्न को। एक हजार एक सौ पच्चीस प्रश्न है कि काउंट काबूर को विक्टर इमैनुअल ने किस पद पर नियुक्त किया था? तो काउंट काबूर को विक्टर इमैनुअल ने प्रधानमंत्री के पद पर नियुक्त किया था। यहाँ पे जो सी विकल्प हो रहे हैं ये बिल्कुल सही हो रहे हैं। एक इसके बाद देखिए एक हजार एक सौ छब्बीस प्रश्न है कि वियना सम्मेलन की मेजबानी किसने की थी? वियना सम्मेलन की मेजबानी मेटरनिक के द्वारा किया गया था। यहाँ पे जो डी ऑप्शन हो रहे हैं ये बिल्कुल सही हो रहे हैं। अगला प्रश्न देखते हैं एक हजार एक सौ सत्ताईस। एक हजार एक सौ सत्ताईस प्रश्न है कि आंतरिक विद्रोहों को दबाने के लिए रूसों में किस संगठन की स्थापना हुआ था? बहुत सुंदर सा प्रश्न है। तो चेका किसका स्थापना हुआ था दोस्तों? तो चेका का स्थापना हुआ था। बी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो रहा है। एक हजार एक सौ अट्ठाईस प्रश्न देखते हैं। एक हजार एक सौ अट्ठाईस प्रश्न है कि भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम की घोषणा कब किया गया था? तो उन्नीस सौ छियासी में किया गया था। कब किया गया था दोस्तों? तो उन्नीस सौ छियासी में भारत में उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम को घोषणा किया गया था। ठीक है, इसके बाद देखिए एक हजार एक सौ उनतीस प्रश्न है कि विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 15 मार्च को मनाया जाता है। बी ऑप्शन जो है यहाँ पे सही हो रहा है। तो इसके बाद देखती है, देखिए 1130 प्रश्न है कि भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान कब लगाया गया था? तो भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में लगाया गया था। सी विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। 1031 प्रश्न देखते हैं। 1131 प्रश्न है कि गरीबी की तुलना किस अर्थशास्त्री ने कैंसर रोग से की है? बहुत सुंदर सा प्रश्न है। तो क्रूजेट्स, क्रूजेट्स के द्वारा जो है गरीबी की तुलना जो है कैंसर रोग से किया गया है। तो बी ऑप्शन जरूर याद कीजिएगा, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। 1132 प्रश्न देखिए, 1132 प्रश्न है कि मानव विकास सूचकांक में इनमें से किसे सम्मिलित किया गया है? तो शिक्षा की प्राप्ति, शिक्षा की प्राप्ति जो है इसको मानव विकास सूचकांक में शामिल किया गया है। तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखिए 1133 प्रश्न है कि भारत में आर्थिक नियोजन का काम कौन सी संस्था करती है? तो भारत में आर्थिक नियोजन की जो काम है नीति आयोग करती है। राइट आंसर यहाँ पे जो सी होगा बिल्कुल सही होगा। 1134 प्रश्न है कि poverty and un British rule in India नामक खिताब किसने लिखा? बहुत सुंदर सा प्रश्न है और ये bpsc में पूछा भी गया है। तो बात करें दादा भाई नौरोजी के द्वारा, बी ऑप्शन जो है यहाँ पे बिल्कुल सही हो रहा है। 1135 प्रश्न देखिए, 1135 प्रश्न है कि स्वीडन की मुद्रा क्या है? तो स्वीडन की मुद्रा जो हो जाएगी कोरोना। राइट आंसर यहाँ पे जो सी होगा बिल्कुल सही होगा। दोस्तों आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है आज की लेक्चर में, इसे जरूर देखिएगा। आप लोग से प्रश्न जरूर आएंगे, ये फिक्स है। 1136 प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन भारत का सर्वोच्च बैंकिंग संस्थान है? तो उसका नाम है भारतीय रिजर्व बैंक। कौन सा जो है सर्वोच्च बैंकिंग संस्थान हो जाएगा? तो भारतीय रिजर्व बैंक। इसके बाद देखिए 1137 प्रश्न है कि मानव के सर्वांगीण विकास एवं सामाजिक आर्थिक विकास के लिए सबसे महत्वपूर्ण तत्व कौन सा हो जाएगा? तो वह हो जाएगा पूंजी। ए विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। अगला प्रश्न देखते हैं 1138। 1138 प्रश्न है कि इनमें से कौन भारतीयों के जीवन निर्वाह का मुख्य साधन है? तो बात करें कृषि हो जाएगा, जो भारतीयों के जीवन निर्वाह के लिए सबसे मुख्य साधन माना जाता है। क्या माना जाता है दोस्तों? कृषि को माना जाता है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं एक हजार एक सौ उनतालीस नंबर प्रश्न को। देखिए एक हजार एक सौ उनतालीस जो प्रश्न है कि प्राथमिक क्षेत्र में कौन सी आर्थिक क्रिया शामिल है? तो प्राथमिक क्षेत्र में जो सबसे आर्थिक क्रिया शामिल है खनन शामिल है। ये विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। 1140 प्रश्न देखिए, 1140 प्रश्न है कि सोने के आभूषण की गुणवत्ता सुनिश्चित करने के लिए किस मानक चिन्ह का प्रयोग किया गया है? तो उस मानक चिन्ह का नाम है हालमार्क। किस का नाम है मानक चिन्ह का? तो हालमार्क का प्रयोग किया गया है उस मानक चिन्ह का। अगला प्रश्न देखिए 1141।
एक हजार एक सौ इकतालीस प्रश्न है कि इनमें से किस संस्था का गठन उन्नीस सौ चौवन में किया गया है? तो राष्ट्रीय विकास परिषद जो ये संस्था है इसका गठन जो है उन्नीस सौ चौवन में किया गया है, तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। इसके बाद देखिए एक सौ एक हजार एक सौ बयालीस प्रश्न है कि मौसमी बेरोजगारी पाई जाती है। मौसमी मौसमी बेरोजगारी है कृषि क्षेत्र में पाई जाती है दोस्तों, तो बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। एक हजार एक सौ तैंतालीस प्रश्न देखिए कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का गुण क्या है? तो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का गुण जो है साधनों की निजी स्वामित्व, साधनों की निजी स्वामित्व जो है पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का गुण माना जाता है। एक हजार एक सौ चौवालीस प्रश्न देखिए कि तरुण भारत संघ का संबंध किस राज्य से है? तरुण भारत संघ का संबंध जो है राजस्थान राज्य से है। यहाँ पे जो ए विकल्प हो रहे हैं बिल्कुल सही हो रहे हैं। एक हजार एक सौ पैंतालीस प्रश्न दोस्तों देखिए, एक हजार एक सौ पैंतालीस प्रश्न है कि रूस के सहयोग से किस विद्युत संयंत्र का निर्माण किया गया है? तो रूस के सहयोग से कुंडन कुलन परमाणु विद्युत गृह का निर्माण किया गया है। बी ऑप्शन जो है यहाँ पे दोस्तों सही हो रहा है। एक सौ छियालीस, एक हजार एक सौ छियालीस प्रश्न देखा जाए तो प्रारंभिक जीविका कृषि को किस नाम से जाना जाता है? प्रारंभिक जीविका कृषि को झूम, पा, पामलू और दीपा के नाम से जाना जाता है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। इनमें से सभी विकल्प क्या है? सही है। अगला प्रश्न देखते हैं एक हजार एक सौ सैंतालीस, एक हजार एक सौ सैंतालीस प्रश्न है कि डेक्कन ओडिसी किस राज्य में चलाई जा रही है? डेक्कन ओडिसी जो है महाराष्ट्र राज्य में चलाई जा रही है। यहाँ पे जो बी विकल्प हो रहे हैं ये बिल्कुल सही हो रहे हैं। एक हजार एक सौ अड़तालीस प्रश्न देखिए, एक हजार एक सौ अड़तालीस प्रश्न है कि भारत में वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो भारत में वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में किया गया था। ए विकल्प यहाँ पे सही हो रहा है। इसके बाद देखते हैं एक हजार एक सौ उनचास प्रश्न। एक हजार एक सौ उनचास प्रश्न है कि इनौर बंदरगाह किस राज्य में स्थित है? इनौर बंदरगाह जो है तमिलनाडु राज्य में स्थित है। डी ऑप्शन यहाँ पे सही हो रहा है। और लास्ट क्वेश्चन आते हैं एक हजार पचास। एक हजार एक सौ पचास प्रश्न है कि बिहार की प्राचीनतम नदी घाटी परियोजना का क्या नाम है? बिहार की प्राचीनतम नदी घाटी परियोजना का नाम सोन नदी घाटी परियोजना है। ए विकल्प जो है यहाँ पे सही हो रहा है। तो साठ प्रश्न आज हम लोग किए आज की क्लास में एनसीईआरटी प्लस एससीईआरटी के प्रश्न है, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये आज की क्लास का। तो आप लोग लेक्चर को देखिएगा, जितना हो सके आप लोग शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे ही धमाकेदार प्रश्नों के साथ। तो आप लोग इस चैनल पर बने रहिएगा, जितना हो सके शेयर कर दीजिएगा। तब तक के लिए आप लोग को दिल से जय हिंद, जय भारत।